राजस्तान विधान समा चुनाओ के दोरान 22 नमंबर को मालपरा टोड़ा राइसिंग विधान सभा में लोगप्री प्रतियासी घासिलाल जी चोधरी के समर्थन में राजस्तान के मुख्य मंतरी असो गहलोत आये और उन्हें ने जन सभा को सम्मोदित किया जन सभा में अपार जन सेलाप को देखकर मुख्य मंतरी ने आते ही सीधा अपना सम्मोदन दिया और कहा कि इस पूरे सभा इस्तल को देखते वे मैं मान चुका हूँ कि घासिलाल जी जीत चुके हैं अब आपको 25 नौमर को वोटिंग के साथ और 3 दिसमर को जनादेश के साथ मोहर लगनी है और उन्होंने घासिलाल जी को मालपुरा को जिला बनाने के लिए संगर सील व्यक्तिव में क्रेडिट दी है और इसके साथ ही का है कि कॉंग्रेज की सरकार में मालपुरा सें घासिलाल जी विदहिक बनने के बाद बड़ी भागी दारी में सामिल रहेंगे ये सीम का बहुत बड़ा संकेत है सर आज मुखे मंत्री जी स्वेम आकर के बहुत बड़ा अशिरवाद दे कर गए है मालपुरा की सबसे बड़ी जन सभा करने का अपने शुभा गयासिल किया है क्या कहना चाहेंगे कितनी खुशी है और जनता का धन्यवाद जनता जनारदन का बहुत ज़्यदा आशिरवाद मिल रहा है कि मैं कहता हूँ तोड़ा मालपुरा की जनता को मैं नमन करता हूँ कि उन्होंने जो आज आशिरवाद दिया है वो हमेशा बनाए रखे और मैं उनके हमेशा सेवक बनके उनके साथ कंदे चंदे मिलाके विकास की वर्ट चलाता रहूँगा जिस तरीके से सर मालपुरा टोड़ा रहसें के विजन को आपने पहले जनता की भीच में रखा आज मुखे मंतिर ने स्विम उसको नोट किया और कहा कि इन्होंने मालपुरा को जिले बनने के बाद किस तरीके से विक्षित करना है उसका विजन भी तयार कर रहा है तो एक इतना बड़ा विजन पहले से स्यम तक आपका मेसेज इसके माहिन है स्यम साब का बहुत ज़्यदा आशिवाद है और उन्होंने जिला बनाया और सारा सब कुछ सेट अप उसी तरह करेंगे जिस तरह मैंने अभी बताया है है यहां पर यहां बहुत बड़ी स्विधाय होगी बहुत कुछ हो गया और तोड़ा राइसिंग भी अभी किलियर टी निहीं है लेकिन हो सकता है उसके भी इधर टोड़ा वहां भी बड़ी स्विधा ही मिलेगी तो घासिलाल जी चोधरी आज की पूरी जन सभा से सुनिशित हो रहे हैं कि आने वाली 25 नॉम्बर को जो वोटिंग होगी सर्थ दो दिन से इस बचे हैं कल साम को चुनाव परचार थम जाएगा जनता से क्लाश्ट अपील क्या करना चा